So hello everyone, welcome back to your channel. Well, आप अभी एक candlestick patterns के कंप्लीट कोर्स के अंदर है, जिसके अंदर हम स्टेप बाय स्टेप एक एक इंपॉर्टेंट candlestick pattern को समझने वाले हैं। कब कोई candlestick pattern काम करता है, कब वो फेल हो जाता है, कब आपको एक फॉल्स एंट्री मिलती है और कब आपको एक राइट एंट्री मिलती है। तो आप एक एक करके candlestick patterns को समझ रहे हैं। आज इस वीडियो के अंदर हम दो candlestick patterns को समझने वाले हैं। पहला होगा inverted hammer और दूसरा होगा shooting star. कब और कैसे काम करते हैं, कब फॉर्म होते हैं, इन्हें कैसे पहचानना है, अब हम इन्हें समझने वाले हैं। तो सबसे पहले जब हम inverted hammer को देखते हैं, हमने लास्ट वीडियो में हैमर की बात करी थी जो कि कुछ इस तरीके से दिखता है। हैमर मतलब एक हथौड़े की तरह दिखता है। अगर इसे उल्टा कर देंगे तो एक inverted hammer जैसी फॉर्मेशन हो जाएगी। ये कब काम करता है, ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो जो हमें सीरीज के अंदर कोई भी candlestick pattern की बात करेंगे, जो कि यहां पर आपको दिख रहा होगा। अभी अगर आप स्क्रीन को देख रहे होंगे तो ये आपके लेफ्ट हैंड साइड पे दिख रहा है। तो जितने भी लेफ्ट हैंड साइड के अंदर patterns आएंगे वो सारे बुलिश होंगे और जो राइट हैंड साइड पर आएंगे वो सारे बेरिश होंगे।
बुलिश होंगे, बेरिश होंगे sir.
Okay, so inverted hammer की जब हम बात करते हैं, एक बुलिश candlestick pattern है।
ओके,
ये दिखाता है कि यहां से बुल्स आ गए हैं मार्केट में, बट इसकी नेक्स्ट कैंडल जो इसका हाई ब्रेक करती है, बॉडी उस कैंडल की हाई ब्रेक करनी चाहिए, ना कि विक।
wick,
तो वो मैं भी दिखाऊंगा अभी। तो इस कैंडल का मतलब है कि यहाँ से बुल्स एक्टिव हो गए हैं। तो अगर ये ग्रीन कैंडल है तो ओपन यहाँ पे हुई होगी, इसका लो हल्का सा नीचे गया है, ऊपर तक गई, यहाँ पे हाई बनाया और यहाँ पर आके क्लोज हो गई। बट कोई भी candlestick pattern जो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पर होगा उसका सिग्निफिकेंस सिर्फ तब है जब वो चार्ट के बॉटम पे बन रहा है।
ओके सर,
अच्छा, इसका कलर मैटर नहीं करता।
ओके,
तो अगर मैं इस inverted hammer को देख रहा हूं तो उसका कलर मैटर नहीं करता है कौन से कलर का है।
जैसे हैमर के साथ था हमारा। Okay sir,
same shooting star का भी कलर मैटर नहीं करता कि ये रेड है या ग्रीन है, बट बॉडी से कम से कम डबल हमारी विक होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है।
ओके, और कहाँ पे फॉर्म हो रहा है वो इंपॉर्टेंट है,
तो ये चार्ट के बॉटम पर होगा, ये चार्ट के टॉप पर होगा।
टॉप पे होना चाहिए।
तो आइए इन्हें ढूंढते हैं चार्ट के ऊपर।
ओके सर,
तो inverted hammer का एक एग्जाम्पल लेते हैं। अभी inverted hammer से पहले अभी जैसे मैंने बैंक निफ्टी का भी लेटेस्ट चार्ट खोला हुआ है, ये ये वीडियो जो हम बना रहे हैं अभी हम जनवरी में बना रहे हैं, अभी सेवनटीन जनवरी का ही आप देखिए।
five minutes time frame पे।
तो प्राइस नीचे से ऊपर गया, हमें क्या चाहिए, ऊपर की तरफ एक कैंडल ऐसी मिल जाए।
हम्म,
अब ये कैंडल और इस कैंडल को देखिए, क्या ये आपको एक जैसी दिख रही है? अगर आपको नहीं दिख रही तो मैं इसे थोड़ा सा और आपके लिए थोड़ा सा ब्रॉडन कर देता हूँ, तो अब आपको परफेक्ट वैसी ही दिख रही होगी जैसी यहाँ पर दिख रही है, Shooting star.
perfect example, shooting star.
सो ये shooting star क्यों है? Shooting star मतलब देखो जैसे टूटता हुआ तारा होता है ना, तो वो पीछे एक अपनी हल्की सी रोशनी छोड़ता है, तो ये तारा टूट रहा है और इसने हल्की सी पीछे विक छोड़ी हुई है, शेडो छोड़ी हुई है, इसलिए इसे shooting star कहते हैं।
Hmm hmm
Shooting star के लिए हमें इंपॉर्टेंट क्या होता है कि अगली कैंडल इसका लो तोड़ दे। क्या अगली कैंडल ने लो तोड़ा?
यस,
यस, लो तोड़ दिया। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसके हाई का एक स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
और यहाँ से आप अपनी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। कंफर्मेशन के बाद इस कैंडल पे ही करोगे। अब कंफर्मेशन के बाद वाली कैंडल पे हम क्या देखते हैं, ठीक है ग्रीन कैंडल्स बनी, तो डरने की जरूरत नहीं क्योंकि हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर है।
Yes sir.
बट ओवरऑल क्या दिखा रहा है कि ये बियर्स की पकड़ आ गई है मार्केट में।
Okay. Okay.
एंड उसके बाद देखिए क्या हुआ, वाह,
बहुत अच्छा फॉल।
जब हमने यहाँ पे ट्रेड ली थी हमें तो नहीं पता था कि कितना नीचे जाएगा।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली सर।
अब कई लोग बोलेंगे यार हमने ना लास्ट वीडियो में हैमर समझा था, ये वाली कैंडल तो हैमर जैसी दिख रही है, क्या हैमर जैसी दिख रही है कैंडल?
बिल्कुल सर।
बट क्या इसका हाई टूटा?
नहीं।
नहीं टूटा। और उसका जब लो टूटा तो प्राइस और गिरता चला गया। अभी यहाँ पे shooting star का ही काम चल रहा है, ये कंटिन्यूएशन में चल रहा है। जो सबसे हाई पर होती है कैंडल उसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो यहाँ पर ये हाई पर थी और उसके बाद प्राइस लगातार गिरता चला गया और देखिए फिर कितना गिरा है।
सर इसमें हम एक चीज़ और देख पा रहे हैं कि जब भी हैमर का लो टूट रहा है एक शार्प सेलिंग आ रही है, एक्सट्रीम शार्प सेलिंग,
ये आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोली है कि अगर हैमर जैसी कैंडल बनती है और इसका लो टूट जाता है, इसका मतलब है हु इज इन कंट्रोल. यहाँ पे बुल्स ने कंट्रोल लेने की कोशिश करी,
बट उनके पास कंट्रोल आया नहीं,
लो टूटते कंट्रोल फिर से सेलर्स के पास और फिर शार्प सेलिंग।
सेलर्स के पास चला गया शार्प सेलिंग।
अब ऐसा नहीं है कि हैमर काम नहीं करेगा। अब अगर कोई कहेगा यहाँ पे भी ये भी हैमर है, इसका हाई भी टूटा, फिर क्या हुआ? आपने डेफिनेटली हाई टूटा, आपने लो के नीचे का स्टॉप लॉस हिट लगाया था और लो का स्टॉप लॉस हिट हो गया। यहाँ पर होता क्या है, बेसिकली क्या होता है, आपने देखा हाई टूटा, बट मैंने एक चीज़ बोली थी कि बॉडी की क्लोजिंग चाहिए।
बॉडी की क्लोजिंग चाहिए हमें।
आप कहोगे इस कैंडल पे तो नहीं है, इस पे आ गई, बट इंपॉर्टेंट क्या, आप देखो किस तरीके की कैंडल्स बन रही है। यहाँ पर भी जो कैंडल्स विक छोड़ रही हैं और जिनके अंदर बॉडी बहुत छोटी है, इसका मतलब है कि अगेन अभी तक बायर्स कंट्रोल में नहीं आए हैं। We need a strong body. But उसके बाद भी कैंडल्स, ऐसा नहीं है हमेशा अगर कैंडल बनती है तो हमेशा काम करती है।
Yes sir.
कैंडल्स के अंदर भी आपको प्रोबेबिलिटी मिलती है कि भाई sixty percent, sixty five percent accuracy है, डिपेंडिंग वो कहाँ बन रही है।
सर इसमें हम एक चीज़ और देख पा रहे थे कि हाई तो टूटा, बॉडी की क्लोजिंग नहीं आई, ऊपर शेडोज है और प्राइस सस्टेन नहीं हो रहा। सब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्राइस सस्टेन नहीं हो रहा ऊपर,
प्राइस सस्टेन नहीं हो रहा, राइट। तो ऊपर जाके प्राइस सस्टेन नहीं हुआ, उल्टा नीचे गया और यहाँ पर जाके जब ये दोबारा लो टूटा तो फिर प्राइस नीचे चला गया।
इवेंचुअली उसका लो टूट गया।
अब ये आपको एक shooting star का क्लियर एग्जांपल दिख गया। ये अभी हम फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम पर थे, ठीक है।
ओके सर.
आप टाइम फ्रेम बड़ा लोगे तो और बेटर रहेगा, बट इंट्राडे के लिए लोगों को यहाँ पर एक सेटअप दिखा है। इसी तरीके से अगर आप थोड़ा सा और देखेंगे यहाँ पर तो ये हमें अगेन एक हैंगिंग मैन जैसी फॉर्मेशन दिख रही है, इंट्राडे के अंदर ही हम देख रहे हैं। और जब इसकी बॉडी से एक बड़ी क्लोजिंग आई है, जहाँ पे यहाँ पर जाके आपने देखा सेलर्स कंट्रोल में आ गए, तो यहाँ से एक सेलिंग का सिनेरियो बनता है।
सर इसमें भी मतलब जैसे हैमर फॉर्मेशन हुई हमारी टॉप पे, जैसे हैंगिंग मैन हुई, बट सेम सिनेरियो बना, एक शार्प सेलिंग हमें देखने को मिली दोबारा, लो टूटा,
हाँ, हैंगिंग मैन है ये, हाँ हाँ, जब उसका लोड टूटा। ऑलराइट, तो अभी हम एक inverted hammer जैसा सेटअप ढूंढ रहे हैं यहाँ पर। अब आप इसे inverted hammer बोलना है तो चाहोगे, बट इसका लोड टूट गया तो सिग्निफिकेंस खत्म हो गया है ना।
खत्म हो गई।
एक inverted hammer के बाद हमें ट्रेंड रिवर्सल टाइप की चीज़ चाहिए सर मतलब।
हंड्रेड परसेंट अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हमें एक हैमर दिख रहा है क्लियर प्राइस गिर रहा था, हैमर ने रिवर्स कर दिया।
हम्म। रिवर्स कर दिया।
और ऊपर से हमें एक shooting star जैसा दिखा। ऑल्दो अगर आप इसके हाई का स्टॉप लॉस लगा के बैठे हुए थे, एग्जाम्पल आप ऑप्शन सेलर हो, you have made money in the market, है ना। आपको यहाँ पर प्राइस उसके ऊपर नहीं गया, तो यहाँ पर आपका ये shooting star का सिग्निफिकेंस अभी तक बना हुआ है। तो हमने ये वाला हैमर तो समझ लिया, अब हमें inverted hammer जो हमारा ये वाला पैटर्न था इसे आइडेंटिफाई करना है। हम इसके लिए एक बार डेली में चलते हैं। डेली में अभी रिसेंटली inverted hammer बना है, तो ये बैंक निफ्टी का ही चार्ट है, अभी हम बैंक निफ्टी की बात कर रहे हैं। अब आप देखिए प्राइस ऊपर से नीचे गिर रहा था, यहाँ पर ये डोजी जैसी कैंडल ने कमाल का काम किया है, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल करा है सर।
तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो कैंडल बनी है, ये वाली कैंडल, अब अगर इस कैंडल को हम देखें तो क्या ये इस कैंडल जैसी दिख रही है आपको?
बिल्कुल दिख रही है सर।
ये कंप्लीट एक inverted hammer है, बट अभी ट्रेड नहीं बना।
inverted hammer है।
अब आप बोलेंगे ट्रेड क्यों नहीं बना?
क्यों नहीं बना?
तो आप इसके नीचे का स्टॉप लॉस तो रख सकते हैं, ये तो समझ गए हम, बट अगर आप देखेंगे, मैंने बोला था इसके हाई के ऊपर बॉडी की क्लोजिंग चाहिए।
बॉडी क्लोजिंग की ज़रूरत
अभी लोग क्या कहेंगे, इसके हाई के ऊपर ट्रेड ले चुके होंगे, हाई ब्रेक हो गया जी, इस कैंडल में हाई ब्रेक हो गया, हाई ब्रेक हुआ ही नहीं है क्योंकि वो विक गई है।
हम्म। बिक गई एग्जैक्टली
विक की सिग्निफिकेंस इतनी नहीं है। अगर ये बॉडी की सिग्निफिकेंस आती, यहाँ तक बॉडी पहुंच जाती, तो हम कहते हैं यहाँ से दोबारा से एक ट्रेंड रिवर्स हो गया है। अब अभी अगर हम इस सिनेरियो को देखें तो यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं, एक यहाँ पर ये डोजी जैसी कैंडल ने ऊपर अपना एक हाई सस्टेन किया हुआ है और inverted hammer ने यहाँ पर एक लो सस्टेन किया हुआ है।
हम्म यस सर लो सस्टेन किया हुआ है।
आप अभी इसे साइडवेज सिनेरियो बोल सकते हो।
एक रेंज मिल गई बैंक निफ्टी को।
एक रेंज मिल गई बैंक निफ्टी को, अभी बैंक निफ्टी इस रेंज में ट्रेड करेगी। और इसका सिग्निफिकेंस और क्यों बढ़ जाता है, क्योंकि देखिए पीछे यहाँ पे प्राइस ने रिएक्ट किया हुआ है, तो प्राइस एक टाइम पे यहाँ पे लो पे गया होगा इसके आसपास, बट वहां पर उसके बाद ऊपर निकल गया, तो इसलिए इस inverted hammer की एक सिग्निफिकेंस है।
ओके सर और ऑलरेडी रिएक्ट करा हुआ है। ओके हम्म।
ओके, तो अगर इसके हाई के ऊपर की क्लोजिंग आ जाएगी तो हम कहेंगे अभी मार्केट अगेन शॉर्ट टर्म के लिए बेरिश नहीं है, बॉडी की क्लोजिंग।
हाई के ऊपर बॉडी की क्लोजिंग कैंडल
तो अभी हमने चार्ट पर देख लिया है inverted hammer कैसा दिखता है, कैसे काम करता है, shooting star कैसे दिखता है, कैसे काम करता है।
yes sir yes sir
वॉल्यूम्स को ध्यान रखना है। तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आई बटन पे लिंक है, उसे जाके देखिएगा। इसमें हैमर के बारे में बताया था कि आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में अगर ट्रेड कर रहे हो तो उसके फ्यूचर्स में जाके वॉल्यूम भी देखो कि वॉल्यूम कैसा आ रहा है जब भी आपका हैमर फॉर्मेशन हो रहा है।
और पूरी हैमर कैंडल की सिग्निफिकेंस क्या होती है?
यस, सो inverted hammer या shooting star भी आ रहा है तब भी हमें वॉल्यूम्स चाहिए।
यस सर
अब वॉल्यूम्स इस वीडियो में भी एक बार के लिए बता देते हैं कि अगर आप सिंपली बैंक निफ्टी देख रहे थे तो आप क्या करेंगे, आप बैंक निफ्टी फ्यूचर्स ले लेंगे, ठीक है।
सो अगर मैं यहाँ पे बैंक निफ्टी फ्यूचर्स लिख दूँ तो यहाँ पर फ्यूचर्स का चार्ट आ जाएगा, और जब फ्यूचर्स का चार्ट आ जाएगा तो आपको यहाँ पर वॉल्यूम दिख जाएंगे। ये देखिए, तो जैसे ही मैं वॉल्यूम लगाता हूँ तो वॉल्यूम्स आ गए यहाँ पे। अब अगर आप कभी भी देखेंगे कि भाई अगर मुझे किसी कैंडल का एक सिग्निफिकेंस चाहिए, तो अगर हम इसे हैमर बोल रहे हैं तो हैमर के बाद हमें वहाँ पे एक एवरेज से ऊपर बाइंग चाहिए।
यस सर.
अब आप एवरेज से ऊपर बाइंग कैसे लगाओगे?
Buying चाहिए।
जब आप यहाँ पे वॉल्यूम देख रहे हो तो वॉल्यूम में एवरेज वॉल्यूम्स देखो, और एवरेज वॉल्यूम पे ना जहाँ पर भी आपको लगे यार ये एक एवरेज वॉल्यूम है, तो वहाँ पर आप एक ना हॉरिजॉन्टल लाइन लगा सकते हो। देखो इस तरीके से, मान लीजिए आप कहते हो भाई ये एक एवरेज वॉल्यूम है, ठीक है, आपने यहाँ पे एक लाइन लगा दी।
Okay sir. ओके.
तो अगर आप कहते हो कि भाई ये हैमर है, तो हैमर के अंदर जब सेलिंग आई थी यहाँ पे, तो चलो सेलिंग थी, रेड कैंडल है ये, अगर इसका हाई ब्रेक हुआ तो average से ऊपर वॉल्यूम है या नहीं है?
Hmm hmm yes बिल्कुल है सर।
तो एवरेज से ऊपर वॉल्यूम है, तो ये एक सिग्निफिकेंट मूव है यहाँ पे।
सर मैं आप एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगा।
हम्म
जैसे सर हम बोलते हैं कि हमारी हैमर फॉर्म हुई, हमारी inverted hammer फॉर्म हुई, काफ़ी बार क्या होता है कि उसके बनने के बाद ना जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या तो हमें लगता है कि मार्केट गिरेगी बहुत, या फिर हमें लगता है मार्केट बहुत बढ़ेगी, वो अक्सर होता नहीं है।
हम्म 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 हम्म
वो अक्सर इसलिए नहीं होता क्योंकि वॉल्यूम सपोर्टेड नहीं होती उसमें।
राइट,
तो मतलब वॉल्यूम की ये सिग्निफिकेंस होती है, उसके बाद एक अच्छी वॉल्यूम हमें चाहिए, वरना वो एक फेक आउट हो जाता है।
फेक आउट हो जाता है। और एक चीज इंपॉर्टेंट क्या है कि लोगों की एक्सपेक्टेशन क्या है, लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है एकदम से सडन मूव आएगा, वो सडन मूव जरूर नहीं हो सकता, धीरे धीरे करके जाए।
हम्म हम्म
तो आप stick to your stop loss and trail the trend.
Trail the trend.
हमें नहीं पता इसके बाद कितना बड़ा मूव आएगा, वी वी नेवर नो। जब आप ट्रेड कर रहे हो आपको नहीं पता कि वहां से प्राइस कहाँ तक जाएगा, तो आप ट्रेल कर सकते हो। और ट्रेल करने के लिए तो मैंने खैर एक इंडिकेटर बताया हुआ है कि अगर आप इनफैक्ट सुपर ट्रेंड को भी ट्रेल करते हो तो it is a good indicator to trail your trend, ठीक है। तो ये अभी तक हमने समझा।
Yes sir.
अब इसे एक बार यहाँ पे भी एग्जाम्पल पे देखो। अगर हम इस एग्जाम्पल की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर इस एरो पे अगर आप देखेंगे तो एक inverted hammer बना है, प्राइस ऊपर से नीचे गिर रहा था, और जैसे ही एक बड़ी कैंडल ने उसकी बॉडी के साथ क्लोजिंग ब्रेक करी है, यहाँ पर आपकी कंफर्मेशन हो गई, एंड फिर यहाँ से प्राइस ऊपर जाता हुआ देखा आपको, सिमिलर जो भी हमने देखा भी है, ठीक है। सिमिलरली shooting star भी सेम तरीके से काम करता है, अप ट्रेंड चल रहा हो, shooting star बने तो प्राइस नीचे जाता है। तो इस scenario
Provided volumes are supported.
provided volumes are supported. And एक चीज ध्यान रखनी है कि अगर कोई कैंडल बनी है तो ये मत समझ लेना कि यार ये तो हंड्रेड परसेंट काम करेगी, तो आप फंस जाओगे मार्केट में।
Exactly
कोई भी आप चीज सीख रहे हो हमेशा प्रोबेबिलिटी पे वर्क करो। प्रोबेबिलिटी है, अगर आप कोई trading सेटअप भी बना रहे हो तो आप ये देखो कि भाई दस में से छः बार सात बार काम करता है, तीन बार काम नहीं भी करेगा, तो उन लॉसेस को भी अकाउंटेबिलिटी में लेकर चलना जरूरी है, तभी आप प्रॉफिटेबल बन पाओगे।
exactly exactly sir.
Otherwise मैं आपको अभी बता रहा हूँ, इंट्राडे के अंदर फेक कैंडल्स फॉर्मेशंस आपको बहुत बार मिल जाएंगी।
बहुत ज़्यादा।
तो अगर आपको बड़े टाइम फ्रेम पर मिलती हैं तो उसका सिग्निफिकेंस ज़्यादा होता है रेदर देन आप बहुत छोटे टाइम फ्रेम पर देख रहे हो।
ज़्यादा होता है।
तो टाइम फ्रेम को बड़ा करके अगर आपको candlestick फॉर्मेशन दिख रही है उसके according you can get better trades.
Exactly sir,
So आज की वीडियो में आज हमने inverted hammer और shooting star को समझा है।
exactly. Yes.
अगर आपके कुछ सवाल अभी भी रह गए आप कमेंट्स में पूछ सकते हो। आप इंडिया के कौन से सिटी से इन वीडियोस को देख रहे हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगेन इस वीडियो को प्यार देने के लिए आप लाइक कर सकते हो और शेयर कर सकते हो मैक्सिमम लोगों के साथ। अभी हम एक सीरीज के अंदर हैं तो आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियोस मिलती चली जाएंगी, आप देखते चले जाइए, नोट्स बनाते चले जाइए, बहुत कुछ सीखना भी बाकी है। So stay tuned, stay connected, subscribe the channel, click on the bell icon जिससे आप वीडियोस मिस ना करें। इसके अलावा भी हमने आपके लिए कुछ चैनल्स लॉन्च करे हैं जिनका आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर लिंक मिल जाएगा। You can visit those channels for further learning. अगर आप Stock Market में नए हैं तो आप फ्री में जाकर अपना Demat Account खुलवा सकते हैं, उनके भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। इनफैक्ट आप रेफर एंड अर्न करके भी पैसे कमा सकते हैं। So we will see you in the next video. Till the time you go self made and जय हिंद।
जय हिंद।